Hello student, welcome to our YouTube channel commerce proficiency. आज की क्लास में हम कवर करेंगे कि पार्टीशन वैल्यू को कैसे कैलकुलेट किया जाता है discrete और continuous series में। लास्ट क्लास में हमने कवर किया था इंडिविजुअल series में कैसे कैलकुलेट करते हैं पार्टीशन वैल्यू को। अगर अभी तक आपने मेरे लास्ट वीडियोस नहीं देखी, देखिए ताकि आपकी स्टडी में कंसिस्टेंसी बनी रहे। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल commerce proficiency को subscribe नहीं किया, subscribe कीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं न्यू वीडियोस अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाए, आप वीडियोस को सबसे पहले देखो और आपकी स्टडी बूस्टअप हो। तो यहाँ पे discrete series में एक वैल्यू कैलकुलेट करनी है क्यू वन, क्यू थ्री और डी सिक्स और पी एटी फाइव की। तो हमारे पास डाटा गिवन है एक्स और फ्रीक्वेंसी, तो वेरिएबल टेन है, फ्रीक्वेंसी थ्री है, eleven four twelve five thirteen twelve frequency है, fourteen variable ten frequency, fifteen seven sixteen five seventeen two eighteen और वन। तो यहाँ पे quartile one, quartile three, decile six और परसेंटाइल एट्टी फाइव की वैल्यू जब हम कैलकुलेट करते हैं। एक्स वेरिएबल को नोट करते हैं। एक्स वेरिएबल स्टार्ट होता है टेन से, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen और एटीन। फ्रीक्वेंसी गिवन है हमारे पास three, four, five, twelve, ten, seven, five, two और वन से। तो यहाँ पे इसका टोटल करते हैं फ्रीक्वेंसी का, तो जिससे हमारे पास नंबर आया था फोर्टी नाइन। सबसे पहले कमुलेटिव फ्रीक्वेंसी को जब हम कैलकुलेट करके चलते हैं, कुमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में फर्स्ट नंबर एस डी जाते हैं, थ्री प्लस फोर करेंगे तो सेवन, सेवन प्लस में फाइव करेंगे तो ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व करेंगे तो ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर में टेन ऐड करेंगे थर्टी फोर, थर्टी फोर में सेवन ऐड करेंगे फोर्टी वन, फोर्टी वन में फाइव ऐड करेंगे फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स में टू ऐड करेंगे फोर्टी एट, फोर्टी एट में वन ऐड करेंगे तो फोर्टी नाइन आ जाएगा। तो सबसे पहले हमें जो वैल्यू पूछी है वो पूछी है क्वार्टाइल वन की। क्वार्टाइल वन कैसे कैलकुलेट करते हैं, N plus one divide by quarter four होते हैं तो हमारे पास फोर से क्या कर दें, इसको डिवाइड कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे क्वार्टाइल वन है तो इसको किससे मल्टीपल कर देंगे हम, वन से जो मल्टीपल कर देंगे। तो हमारे पास नंबर है जो फोर्टी नाइन है, फोर्टी नाइन प्लस में वन करते हैं, डिवाइड करते हैं फोर से, तो हमारे पास फिफ्टी डिवाइड बाय फोर करके जो वैल्यू आती है, जो साइज आता है वो आता है ट्वेल्व पॉइंट फाइव है जो। तो अब यहाँ पे हमने ट्वेल्व पॉइंट फाइव देखना है कमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में कहाँ लाई करते हैं। तो यहाँ पे ट्वेल्व है जो, इससे तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव क्या ट्वेल्व से ज़्यादा, लेकिन ट्वेंटी फोर से क्या कम है। तो हमने क्या करना है, ये वाली वैल्यू ले लेनी है सी एफ में। तो इसके सामने जो वेरिएबल लाई करता है एक्स series के अंदर, तो वही क्या आ जाएगा हमारे लिए क्वार्टाइल वन की वैल्यू हो जाएगी। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा इसका थर्टीन। तो थर्टीन क्या यहाँ पे क्वार्टाइल वन की वैल्यू आ गई है।
नेक्स्ट कैलकुलेट करना है क्वार्टाइल थ्री, तो यहाँ पे क्वार्टाइल थ्री की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं, N plus one divide by four करते हैं, लेकिन यहाँ पे थ्री क्वार्टर तो थ्री से क्या कर देंगे, इसको मल्टीपल कर देंगे। तो यहाँ पे थ्री से मल्टीपल करेंगे, नंबर हमारे पास फोर्टी नाइन है, plus one divide by four quarter है, तो इस सारे को सोल्व आउट करके हमारे पास वैल्यू बनते हैं थर्टी सेवन पॉइंट फाइव से। तो कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी में चेक करते हैं कहाँ लाई करता है, थर्टी सेवन क्या है कि यहाँ पे थर्टी फोर से अबव है लेकिन फोर्टी वन से क्या कम है। तो हमने फोर्टी वन के सामने जो हमारे पास एक्स वेरिएबल आता है तो उसके अंदर हमने देखा फिफ्टीन, तो यहाँ पे क्वार्टाइल थ्री की वैल्यू क्या आ जाएगी, फिफ्टीन आ जाएगी, क्योंकि यहाँ पे थर्टी सेवन से तो अबव है, लेकिन देखा कि थर्टी सेवन से तो अबव लेना यानी थर्टी फोर से तो अबव है लेकिन फोर्टी वन से कम है, तो यहाँ पे फोर्टी वन का जो ले लिया जाता है। नेक्स्ट हमारे पास वैल्यू पूछे डिसाइल सिक्स की, तो यहाँ पे डिसाइल सिक्स की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं डी सिक्स की। तो हमने N plus one decile ten होते तो टेन से डिवाइड कर देंगे, तो यहाँ पे सिक्स है तो सिक्स से क्या कर दिया जाएगा, इसको मल्टीपल कर दिया जाएगा। तो सिक्स डिसाइल है, नंबर फोर्टी नाइन प्लस में वन डिवाइड करते हैं टेन से, तो हमारे पास इसका साइज आता है डी सिक्स का, वो आता है थर्टीएथ। तो कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी में चेक करते हैं कि थर्टी कहाँ है, तो यहाँ पे ट्वेंटी फोर से अबव है लेकिन थर्टी फोर से तो कम है ये थर्टी, तो यहाँ लाइक करते थर्टी फोर के अंदर, तो इसके सामने जो हमारे पास एक्स वेरिएबल है वो कितना है फोर्टीन, तो यहाँ पे डी सिक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी फोर्टीन, तो यही क्या हमारे लिए आंसर हो जाएगा। लास्ट हमारे पास पूछा इस पॉइंट का, कहता है परसेंटाइल 85 की वैल्यू जो कैलकुलेट करके दो, तो यहाँ पे 85 की वैल्यू पूछी है तो यहाँ पे 85 बाहर रख देंगे। एन प्लस वन जो परसेंटेज होते हैं वो हंड्रेड परसेंट होती है हमारे पास, तो यहाँ पे इसकी वैल्यू पुट करते हैं 85, नंबर हमारे पास 49 प्लस में वन है, डिवाइड करते हैं हंड्रेड से, तो हमारे पास सारा डाटा सोल्व आउट करके बनता है फोर्टी टू पॉइंट फाइव से। कम्युलेटिव में फ्रीक्वेंसी में चेक करते हैं कि फोर्टी टू पॉइंट फाइव कहाँ लाई करता है। अब ये फोर्टी वन से तो अबव है लेकिन फोर्टी सिक्स से क्या कम है, तो यहाँ पे फोर्टी सिक्स को ले लेते हैं हम। तो इसके सामने जो एक्स वेरिएबल में हमारे पास आता है सिक्सटीन, तो सिक्सटीन क्या आ जाएगी, यहाँ पे पी एटी फाइव की वैल्यू आ जाएगी, तो यहाँ पे सिक्सटीन क्या आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा, यही क्या हो जाएगा, इसका सोल्यूशन हो जाएगा। तो इस तरीके से हमसे वैल्यू पुट की थी, यहाँ से पूछी गई थी Q one, Q three, D six और पी एटी फाइव की। इस तरीके से हमने कॉन्टिन्यूज मतलब कैलकुलेट किया ये वैल्यू सारी discrete series के अंदर। नेक्स्ट कवर करते हैं कॉन्टिन्यूस series के अंदर किस तरीके से हम इसको कैलकुलेट करें, तो continuous series का आप एग्जाम्पल कवर करते हैं। हम स्टेटमेंट कवर करते हैं continuous series में, कहते हैं कैलकुलेट करो value quartile one, quartile three, decile eight और परसेंटाइल फिफ्टी सिक्स की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। वेजेस गिवन है और नंबर ऑफ वर्कर यानी कि फ्रीक्वेंसी गिवन है। जीरो से टेन वेजेस मिलते हैं ट्वेंटी टू वर्कर्स को, ten to twenty thirty eight को, twenty to thirty forty six को, thirty to forty thirty five को, फोर्टी टू फिफ्टी नाइनटीन को। अब इसको कैलकुलेट करते हैं। अब हम एक्स वेरिएबल की वैल्यू लिखते हैं यहाँ पे जीरो से टेन तक, ten to twenty, twenty to thirty, thirty to forty और फोर्टी टू फिफ्टी हमारे पास वैल्यू गिवन है। फ्रीक्वेंसी गिवन है डाटा ट्वेंटी टू से, थर्टी एट से, फोर्टी सिक्स, थर्टी फाइव से और नाइनटीन से। सबसे पहले क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करते हैं। First number as it is twenty two, twenty two में थर्टी एट को ऐड करेंगे तो सिक्सटी, सिक्सटी में प्लस करेंगे फोर्टी सिक्स को तो one zero six, one zero six में थर्टी फाइव को ऐड करेंगे one forty one, one four one में ऐड करेंगे नाइनटीन को तो वन सिक्सटी हमारे पास आ जाएगा। इसका टोटल जो लेते हैं वो वन सिक्सटी बनता है, क्योंकि यहाँ पे जो लास्ट डिजिट आता है वो इसका क्या आता है, टोटल आता है। हमारे पास कॉन्टिन्यूस सीरीज में क्या होता है कि सबसे पहले जो क्यू वन का साइज कैलकुलेट करते हैं, तो क्यू वन कैसे कैलकुलेट करेंगे, कॉन्टिन्यूस सीरीज में जो formula होता है वो होता है एन क्वार्टाइल फोर होते हैं तो फोर से डिवाइड कर देंगे। वन है तो वन से मल्टीपल करो या ना करो, डिजिट के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। तो यहाँ पे नंबर वन सिक्सटी है तो वन सिक्सटी को डिवाइड किया जाएगा फोर से, तो हमारे पास जो साइज आता है वो आता है फोर्टियथ। अब हमने चेक करना होता है कि फोर्टी कहाँ लाई कर रहा है, तो यहाँ पे ट्वेंटी टू से अबव है लेकिन सिक्सटी से कम है, तो यहाँ पे इसको ले लेते हैं। तो इसके बिल्कुल सामने हमने लेना होता है, तो ये हमारे पास क्लास इंटरवल आ जाता है, ये फ्रीक्वेंसी होती है। तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी क्या करनी होती है, जिससे अबव वाला पॉइंट होता है वो वैल्यू हमने उठानी होती है। तो यहाँ पे हमने कैलकुलेट करना है जब क्यू वन को, तो इसका formula पुट करते हैं, जिसका formula क्या आता है, लोअर लिमिट प्लस करते हैं जो ये हमारे पास साइज आया एन बाई फोर, माइनस करते हैं क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी और डिवाइड करते हैं फ्रीक्वेंसी से और मल्टीपल करते हैं इंटरवल गैप से, तो हमारे पास क्यू वन की वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ पे ये लोअर लिमिट होती है, ये अपर लिमिट होती है। लोअर लिमिट कितनी है, टेन, तो टेन लोअर लिमिट की वैल्यू पुट कर देंगे हम। एन बाई फोर हमने यहाँ पे कैलकुलेट किया था, कितनी वैल्यू थी फोर्टी से, माइनस करते हैं क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी जो हमारे पास ट्वेंटी टू है, ऐसे डिवाइड करते हैं फ्रीक्वेंसी से, फ्रीक्वेंसी हमारे पास थर्टी एट है, तो इंटू में करते interval gap, interval gap check करते हैं यहाँ से यहाँ तक का टेन टू ट्वेंटी में जो इंटरवल गैप है वो टेन से, तो टेन यहाँ पे इसकी वैल्यू पुट कर दी जाएगी। इसको सोल्व आउट करते हैं अब हम, तो यहाँ पे टेन तो एज इट इज लेते हैं, ये सारा डाटा यहाँ से यहाँ तक का जब हम सोल्व करेंगे तो ये सारा डाटा सोल्व करके हमारे पास जो वैल्यू बनते हैं वो बनते हैं फोर पॉइंट सेवन फोर से। तो यहाँ पे इसका सोल्यूशन आ जाएगा one four point seven four आ जाएगा क्यू वन का सोल्यूशन। तो ये हमारे पास क्या है वन फोर पॉइंट सेवन फोर क्या आ जाएगा सोल्यूशन। टेन एज इज लिया, बाकी ये सारा सोल्व आउट करके फोर पॉइंट सेवन फोर वैल्यू बनी, तो ऐड करके हमारे पास क्या आ गया क्यू वन की वैल्यू आ गई है। अब ऐसे नेक्स्ट पूछा है हमसे क्वेश्चन के अंदर कि क्यू थ्री यानी कि क्वार्टाइल थ्री की वैल्यू कैलकुलेट करके दो, तो यहाँ पे क्वार्टाइल थ्री कैसे कैलकुलेट करते हैं, N divide by quarter four होते हैं, फोर करते हैं, लेकिन यहाँ पे थ्री है तो यहाँ पे थ्री से क्या कर देंगे इसको मल्टीपल कर देंगे। तो यहाँ पे थ्री एन हमारे पास वन सिक्सटी है, वन सिक्सटी से मल्टीपल करेंगे, डिवाइड कर देंगे फोर से, तो हमारे पास जब इसको हम डिवाइड करते हैं तो हमारे पास जो सोल्यूशन आता है वो आता है one twenty. One twenty size को चेक किया जाएगा अब हमारा कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी के अंदर। तो 120 कहाँ लाई करता है, 106 से अबव है, लेकिन 140 से क्या है, बिलो है। तो यहाँ पे इसके सामने वाली डिजिट हमने उठा लेनी है, ये हमारे लिए क्लास इंटरवल हो जाएगा इस केस में, और ये हमारे पास फ्रीक्वेंसी हो जाएगी, और ये हमने कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी जो ले लेनी है। तो अब हमने सारी वैल्यू देख ली, तो अब फॉर्मूला पुट करते हैं इसकी वैल्यू। तो यहाँ पे फॉर्मूला क्या लगाते हैं, क्यू थ्री को कैलकुलेट करने का फॉर्मूला रहता है हमारे पास, लोअर लिमिट प्लस करते हैं three N divide by four minus करते हैं कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी को, और डिवाइड करते हैं फ्रीक्वेंसी से, मल्टीपल करते हैं इंटरवल गैप से। तो यहाँ पे हमने लोअर लिमिट ले लिया, कितनी आई है लोअर लिमिट थर्टी आई है, प्लस में थ्री एन करके यहाँ पे हमारे पास वैल्यू बनते हैं वन ट्वेंटी से। कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी हमने देखी इस केस में वन जीरो सिक्स बनती है, और जो फ्रीक्वेंसी बनती है वो बनती है थर्टी फाइव, और इंटरवल गैप कितना टेन से। थर्टी को हम एज इट इज लेते हैं, ये सारा डाटा यहाँ से यहाँ तक का इसको सोल आउट करें तो हमारे पास जो वैल्यू बनती है इसकी वो बनती है फोर। तो ये मैं सारा सोल आउट करके वैल्यू बनती है फोर, तो हमने ऐड कर देना इसमें, तो कितना आ जाएगा थर्टी फोर। थर्टी फोर क्या आ जाएगा, क्वार्टाइल थ्री की वैल्यू आ जाएगी। नेक्स्ट वैल्यू कैलकुलेट करनी है डिसाइल एट की। डिसाइल एट की वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे, एट एन जो डिसाइल होते हैं वो हमारे पास टेन डिसाइल होते हैं, टेन से हम डिवाइड कर देंगे इसको। एट नंबर जो हमारे पास है वन सिक्सटी डिवाइड करते हैं टेन से, तो हमारे पास जो साइज बनता है वो बनता है वन ट्वेंटी एट्थ आइटम। तो यहाँ पे वन ट्वेंटी एट को चेक किया जाएगा कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी के अंदर, तो कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी के अंदर चेक करते हैं कि वन ट्वेंटी एट कहाँ लाई करते हैं, वन जीरो सिक्स से अबव है लेकिन वन फोर्टी वन से क्या ये कम है। तो इस केस में जो हमारे पास ये जो नंबर उठाया जाएगा इसके सामने फ्रीक्वेंसी और क-, हमारे पास क्लास इंटरवल, क्लास इंटरवल आ गया हमारे पास, ये फ्रीक्वेंसी आ गई, ये कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी आ गया हमारे पास ये, यानी कि जो ये हमारे पास है ये तो सेम ही है हमारे पास कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी वगैरह, लेकिन क्या है कि यहाँ पे हमने डिसाइल का जो साइज पुट करना है वैल्यू में जब कैलकुलेट करेंगे डिसाइल एट की, तो यहाँ पे डिसाइल एट की वैल्यू पुट करने के लिए क्या करना है, लोअर लिमिट, तो यहाँ पे eight N divide by ten कर देंगे, माइनस में C F divide by F into कर देंगे इंटरवल गैप से। तो लोअर लिमिट हमारे पास जो पिछले केस की सेम उठाते हैं थर्टी, जो हमने यहाँ पे पुट की थी थर्टी लोअर लिमिट की वैल्यू, तो यहाँ पे प्लस करते हैं हम eight N divide by ten करके हमारे पास वन ट्वेंटी एट बना है, वन ट्वेंटी एट माइनस में कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी जो हमारे पास बनती है वन जीरो सिक्स से, और जो फ्रीक्वेंसी बनती है हमारे पास वो बनती है थर्टी फाइव से, थर्टी फाइव से इसको डिवाइड कर देते हैं, मल्टीपल करते हैं इंटरवल गैप जो कि टेन है। तो यहाँ पे हम इसको सोल आउट करते हैं जब सारी वैल्यू को, तो हमारे पास जो थर्टी प्लस में, तो यहाँ पे सारे को यहाँ से लेकर के यहाँ तक जब डाटा को हम सोल आउट करते हैं तो हमारे पास बनते हैं सिक्स पॉइंट टू नाइन वैल्यू बनती है सिक्स पॉइंट टू नाइन से। तो यहाँ पे ऐड करें तो क्या आ जाएगी थर्टी सिक्स पॉइंट में, सॉरी टू नाइन आएगा यहाँ पे टू नाइन, तो यहाँ पे टू नाइन आ जाएगा, थर्टी सिक्स पॉइंट में टू नाइन क्या आ जाएगी इसकी वैल्यू आ जाएगी। तो इस तरीके से इसका आंसर हो जाएगा थर्टी सिक्स पॉइंट टू नाइन से। अगर ऐसे हमने कैलकुलेट करें नेक्स्ट वैल्यू जो percentile फिफ्टी सिक्स है तो वो भी ऐसे कैलकुलेट कर सकते हैं। अब हम परसेंटल 56 कैसे कैलकुलेट करेंगे? सबसे पहले साइज़ देखा जाता है इसका। साइज़ कैसे? एन डिवाइड बाय परसेंटेज होती है वो हंड्रेड होती है तो हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे। फिफ्टी सिक्स है तो फिफ्टी सिक्स से क्या करते हैं इसको मल्टीपल कर देंगे। तो यहाँ पे फिफ्टी सिक्स मल्टीपल करते हैं जो हमारे पास नंबर्स हैं। नंबर्स कितने हैं इस बार क्वेश्चन में हमारे पास? जो टोटल नंबर है वन सिक्सटी वन सिक्सटी डिवाइड करते हैं हंड्रेड से। तो यहाँ पे हमने सोलह आउट कर दिया जब इसको तो हमारे पास जो साइज़ बनता है इसका साइज़ बनता है एटी नाइन पॉइंट सिक्स से एट नाइन पॉइंट सिक्स से जो हमारे पास साइज़ बनता है। अब कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी में चेक करते हैं कहाँ लाई करता है ये। एट नाइन पॉइंट सिक्स जो वैल्यू लाई करती है वो सिक्सटी से अबव है, लेकिन वन जीरो सिक्स से तो क्या है, कम है। तो यानी कि ये हमारे पास क्या आ जाएगा, नंबर आ जाएगा जहाँ लाई करते हैं तो इसके अबव वाला पॉइंट कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी लेते हैं, इसके सामने वाला पॉइंट फ्रीक्वेंसी होता है और इसके सामने वाली हम क्या लेते हैं, क्लास इंटरवल लेते हैं। ट्वेंटी लोअर लिमिट हो गया है, फोर्टी सिक्स फ्रीक्वेंसी हो गया है, सिक्सटी हमारे पास कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी हो गई, तो अब वैल्यू पुट करते हैं इसकी। formula रहेगा परसेंटल फिफ्टी सिक्स को कैलकुलेट करने का, लोअर लिमिट प्लस में fifty six N divide by hundred minus करते हैं कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी, डिवाइड करते हैं फ्रीक्वेंसी, मल्टीपल करते हैं इंटरवल गैप से। तो लोअर लिमिट हमारे पास आती है ट्वेंटी, ये सारा सोलह आउट करके हमारे पास वैल्यू बनी है एट नाइन पॉइंट सिक्स से। कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी अभी हमने चेक की सिक्सटी से और फ्रीक्वेंसी भी हमने चेक की फोर्टी सिक्स से और इंटरवल गैप कितना है टेन। तो अब इसको सोलह आउट करते हैं तो हमारे पास ट्वेंटी एस डीज आ जाएगा। तो यहाँ पे सारी वैल्यू को जब हम सोलह आउट करेंगे तो हमारे पास बनता है सिक्स पॉइंट फोर थ्री से। तो इन दोनों को ऐड करें तो हमारे पास आ जाएगा twenty six point four three, twenty six point four three क्या आ गया हमारे पास परसेंटल फिफ्टी सिक्स की वैल्यू आ गई है। तो इस तरीके से बच्चे हमारे पास कॉन्टिन्यूस सीरीज का बनता था। एग्जाम्पल आई होप क्या आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्लास में हम कवर करेंगे क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी वाला, जिसमें हम मार्क्स जो लेस देन और मोर देन दोनों केस को कवर करके चलेंगे, कैसे उस केस में हम पार्टीशन वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। ऐसी रेगुलर वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल commerce proficiency को subscribe, like और शेयर करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। जब भी मैं न्यू वीडियोस अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाए, आप वीडियोस को सबसे पहले देखो और आपकी स्टडी बूस्टअप हो।